आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ मैं टमाटर के सूप की रेसिपी, जो कि बहुत ही आसानी से तैयार होता है और सर्दी जुकाम में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करने वाला है। तो इसे बनाने के लिए एक बर्तन में मैंने दो कप के करीब पानी लिया है। इसके बाद इसमें डाला है एक दालचीनी का टुकड़ा, साथ में यहाँ पर आधा इंच अदरक का टुकड़ा है, कुछ लहसुन की कलियाँ हैं, काली मिर्च डाली है साथ में मैंने दस से बारह दाने। इसके बाद यहाँ पर मैंने चार से पाँच टमाटर डाल दिए हैं। यहाँ पर डालेंगे एक इंच कच्ची हल्दी और इसे हम बॉयल करेंगे जब तक ये सॉफ्ट नहीं हो जाते। तो यहाँ पर मैंने इसे बॉयल होने के लिए चढ़ा दिया है, अच्छे से बॉयल हो चुका है ये। बॉयल होने के बाद इसे हम करेंगे पूरी तरीके से ठंडा। ठंडा करने के बाद इसे हमें ग्राइंड करना है। तो ग्राइंड करने के लिए सबसे पहले जो पानी है इसमें हम निकाल लेंगे और जो बाकी बचा हुआ पूरा ये रह गया है मिक्सचर इसे हम ग्राइंड कर लेंगे। साथ में यहाँ पर आधा चम्मच मैंने कॉर्नफ्लोर लिया है, इसे हम थोड़ा सा पानी डालकर घोल बना लेंगे। आप चाहें तो डालें, चाहे तो स्किप कर सकते हैं। और इसके बाद इसका हम पेस्ट बना लेंगे। पेस्ट बनाने के बाद इसे हम दोबारा से उसी छलनी में डाल देंगे इस तरीके से और छान लेंगे अच्छे से, ताकि जो उसके छिलके हैं, सीड्स हैं, सभी अच्छे से निकल जाए। और जो पानी हमने सूप के लिए तैयार किया था वो सारा पानी यूज़ करेंगे, बिल्कुल भी फेंकेंगे नहीं। इस तरीके से छान लेंगे। और पहले मैं पूरा पानी इसमें डाल देती हूँ, पानी का यूज़ करना है सारा, फेंकना बिल्कुल नहीं है। तो ये देखिए मैंने पूरे अच्छे से छान लिए हैं, सारी चीज़ें निकल गई हैं वेस्ट वाली। और इसके बाद जो हमने ये कॉर्नफ्लोर का घोल बना के रखा हुआ है, कॉर्नफ्लोर का घोल भी इसमें ऐड कर देंगे। तो यहाँ पर ये ऐड कर देते हैं। आप चाहें तो इसमें बिना कॉर्नफ्लोर के घोल डाले भी बना सकते हैं, या फिर इसको और भी ज़्यादा थिक करने के लिए आधे चम्मच की जगह पे एक चम्मच कॉर्नफ्लोर ऐड कर सकते हैं। दो बॉयल आने तक इसे पकाएंगे। पकाने के बाद हमारा जो ये सूप है बिल्कुल तैयार हो जाएगा, क्योंकि इसमें हमने नमक भी पहले से डाल दिया। आप चाहें तो इसमें नमक टेस्ट करके अपने अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। और ये बिल्कुल तैयार है सर्व करने के लिए। और इसके साथ हम इसमें बटर का यूज़ नहीं करेंगे, देसी घी का यूज़ करेंगे, जिसकी वजह से जो हमारी सर्दी खांसी की प्रॉब्लम है काफ़ी हेल्प मिलेगी इसे ठीक होने में। सुबह शाम इसे बना के आप पीजिए, एंजॉय कीजिए और फैमिली फ्रेंड्स में भी शेयर कीजिए। रेसिपी आपको कैसी लगी।